जय हिंद फ्रेंड्स, मैं शिव PratibhaEducation प्लेटफॉर्म से आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि RRB NTPC की एग्जाम जो है लगातार चल रही है और उसमें जीके से संबंधित जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं उसे पाली वाइज हम डिस्कस करते जा रहे हैं। इस प्रकार से उसके विवरण को किया गया है ताकि आप यदि विवरण के विवरण को बार बार रिवाइज कर लेते हैं तो परीक्षा में जीके से संबंधित क्वेश्चन आपके नहीं फंसेंगे, क्योंकि RRB NTPC की एग्जाम होती है जो एक पैटर्न बेस्ड होती है और उस पैटर्न बेस्ड से ही क्वेश्चन आते हैं। तो फ्रेंड्स, उसी पैटर्न के इर्द गिर्द से क्वेश्चन बनते हैं। यदि आप इस वीडियो को अच्छी तरीके से कंप्लीट कर लेते हैं तो आशा करता हूं कि आपके एक आपके जो है जीके से संबंधित क्वेश्चंस नहीं <clears throat> गलत होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जो है 23 January 2020 को 23 January 2021 को फर्स्ट शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं जीके से संबंधित, उन सारे क्वेश्चनों को विवरण सहित यानी कि व्याख्या सहित जो है हम डिस्कस करने का प्रयास करेंगे। फ्रेंड्स, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन ये पूछा गया है कि बादशाह अकबर, जो कि हुमायूं के बेटे थे, जबकि अकबर का बेटा जहांगीर था, उनका बेटा शाहजहां था, ऐसे आप ध्यान रख सकते हैं। <clears throat> तो बादशाह अकबर के खिलाफ जो है अहमदनगर की लड़ाई, ये जो अहमदनगर की लड़ाई हुई थी वो किस रानी ने जो है वह अहमदनगर नगर की लड़ाई बादशाह अकबर के खिलाफ लड़ी थी? तो बादशाह अकबर के खिलाफ जो अहमदनगर की लड़ाई जो जिस रानी ने लड़ी थी उन उनका नाम था उनके नाम था चांद बीबी। और चांद बीबी जो है फ्रेंड्स, ये बीजापुर के सुल्तान बीजापुर के सुल्तान अली आदिल शाह प्रथम की जो है बीबी थी, यानी रानी थी, बीजापुर के सुल्तान अली आदिल शाह प्रथम के। चांद बीबी को जो है पंद्रह सौ पंचानवे में सम्राट अकबर की मुगल सेना के खिलाफ अहमदगढ़ की रक्षा कर अहमदगढ़ की रक्षा करते हुए जो है <coughs> माना जाता है, सॉरी। <coughs> तो फ्रेंड्स, <coughs> बादशाह अकबर की बात करें तो ये जो है हुमायूं के बेटे थे, यानी कि बाबर का पोता था, ऐसे हम ध्यान रख सकते हैं। अकबर का जो बेटा था जहांगीर था, जिनके बचपन का नाम सलीम था और वो जो है चित्रकला के लिए काफ़ी प्रसिद्ध प्रसिद्ध है। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो उसका बेटा जो है शाहजहाँ शाहजहाँ था, जिसके बचपन का नाम जो है खुर्रम था। तो इन सारे फैक्टों को जो है इसके साथ ध्यान रख सकते हैं। लाल किले का निर्माण शाहजहाँ ने करवाया है, ताजमहल का निर्माण शाहजहाँ ने करवाया है। ताजमहल की दीवारों पर जो है पित्रा दिवरा टेक्निक का उपयोग किया जाता है। इस टेक्निक में जो है फ्रेंड्स पत्थरों पत्थरों के जो है नक्काशी दीवारों पे की जाती है, तो जो कि ताजमहल में मौजूद है। आप कभी ताजमहल जाए तो ज़रूर देखें। और ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव बन के एग्जाम्स में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि तात्या टोपे ये निम्नलिखित में से किस क्रांतियों से संबंधित है? तो तात्या टोपे जिनका जो है पूरा नाम, और ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन के आते हैं एग्जाम में कि इनका पूरा नाम क्या था तात्या टोपे का, तो रामचंद्र पांडुरंग येवलकर, रामचंद्र पांडुरंग येवलकर ये तात्या टोपे का पूरा नाम था और ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में शामिल थे।
फ्रेंड्स, इनका जन्म जो है 6 जनवरी 1814 को और मृत्यु अठारह सौ उनसठ में हुआ था, यानी क्रांति उपरांत। महाराष्ट्र का बाघ भी इसे कहा जाता है, यानी कि बाघ ऑफ महाराष्ट्र भी इसे कहा जाता है। किसे? तात्या टोपे को। फ्रेंड्स, ये <clears throat> ब्राह्मण जाति से संबंध रखते हैं और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से जो है इनका संबंध है। अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड, तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि भारत में साल और सागवान इसके पेड़ कहाँ पाए जाते हैं? तो <clears throat> अर्धपर्णपाती वन में जो है भारत में सागवान और साल के पेड़ पाए जाते हैं, जो कि हिमालय की तलहटी वाले भाग से बात करें तो ये मैदानी क्षेत्र, इसके संकीर्ण, इसके बीच वाले क्षेत्र में जो है जो कि अर्धपर्णपाती क्षेत्र पड़ता है और इस क्षेत्र में जो है साल और सागवान के पेड़ पाए जाते हैं। इस क्षेत्र में जो है शामिल जो राज्य हैं उसमें बात करें <clears throat> friends तो उसमें जो है यूपी, बिहार, उसके बाद आसाम, ये सब जो ऐसे राज्य हैं जिसमें अर्धपर्णपाती टाइप के साल और सागवान के पेड़ पाए जाते हैं। लगभग जो ये, ये जो पेड़ होते हैं फ्रेंड्स, ये समुद्र तल से लगभग तीन हज़ार चार हज़ार मीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं। तो इन सारे तथ्यों को भी जो है फ्रेंड्स ध्यान रख रख सकते हैं। यह जो है भारत की सबसे मूल्यवान और उच्च मूल्य की लकड़ी की फसल है। यह ग्रे से भूरे रंग के शाखाओं के साथ 40 मीटर तक लंबा एक पर्णपाती लंबा पेड़ है। कौन? साल और सागवान। भारत में सागवान का रोपण जो है 1842 में हुआ और केरल राज्य के चातु मेनन की को भारतीय सागौन के बागान के रूप में जाना जाता है। तो ये फैक्ट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि केरल राज्य के चातु मेनन को भारतीय सागौन के बागान के रूप में जाना जाता है। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की <clears throat> friends, तो अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो नीलगिरी, यहाँ पर सिर्फ नीलगिरी की बात हो रही है और नीलगिरी जो है जो कि दक्षिण भारत में पड़ता है, तो नीलगिरी जो है उसके दक्षिणी सीमा में सबसे उच्चतम बिंदु जो है डोडा बेटा है और इसे आप ध्यान रख सकते हैं। तो डोडा बेटा जो है नीलगिरी की सबसे उच्चतम चोटी है, जिसकी ऊंचाई जो है दो हज़ार, दो हज़ार छः सौ सैंतीस मीटर जो है इसकी ऊंचाई है, यानी कि लगभग अढ़ाई किलोमीटर ऊंचा। उसके बाद बात करें फिर नीलगिरी जो क्षेत्र है, ये नीलगिरी केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु इन तीनों क्षेत्रों में जो है इसका कुछ कुछ हिस्सा पड़ता है। यह जो है वेस्टर्न घाट का भाग है, यानी कि पश्चिमी घाट का। और नीलगिरी के बाद में बात बारे में बात करें तो इसका जो है सबसे प्राचीनतम उल्लेख <clears throat> Tamil साहित्य शिल्पाधिकारम में मिलता है। तो ये भी बात भी आप ध्यान रख सकते हैं कि ये एक तमिल साहित्य शिल्पाधिकारम अधिकारम और इसमें जो है इसका सबसे पहले उल्लेख मिलता है। बात कर, ये तो नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी थी, लेकिन जब क्वेश्चन आए कि साउथ इंडिया, साउथ इंडिया की सबसे ऊंची चोटी कौन है, तो अनाईमुडी जो है ये साउथ इंडिया की सबसे ऊंची चोटी है और जिसकी जो ऊंचाई है वो छब्बीस सौ पंचानवे यानी कि दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर है और ये भी जो, ये जो है वेस्टर्न घाट में ही पड़ता है।
उसके बाद फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन परीक्षा में पूछा जा सकता है कि ईस्टर्न घाट यानी कि पूर्वी घाट की जो है सबसे ऊँची चोटी कौन है, पूर्वी घाट की सबसे ऊँची चोटी कौन है? तो इसे जो है हम जिंदागढ़ पीक या महेंद्रगिरी पीक कह सकते हैं, जिंदागढ़ पीक या महेंद्रगिरी पीक कह सकते हैं। तो ये जो है कुछ फैक्ट थे एग्जाम से संबंधित जिसे आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास यानी कि नोबल वंदे मातरम का स्रोत है? तो वंदे मातरम जो हमारा राष्ट्रीय गीत है इसे किस उपन्यास से अडॉप्ट किया गया है, किस उपन्यास से लिया गया है? तो ये जो है फ्रेंड्स बंकिम चंद्र चटर्जी चटर्जी की प्रमुख उपन्यास आनंद मठ से लिया गया है। वंदे मातरम जिसे मूल रूप से वंदे मातरम कहा जाता है, 1875 में बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखी गई एक कविता है यानी कि पोएम है, जिसे अठारह में उनके उपन्यास आनंद मठ में जो है इसे जगह दिया गया और <clears throat> जिसका अर्थ है आपकी प्रशंसा में माँ, यानी कि माँ मैं प्रशंसा करता हूँ तुम्हारी माँ, ये वंदे मातरम का जो है पूर्ण अर्थ होता है। तो ये भी बात जो है आप ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स <clears throat> तो अगला क्वेश्चन <clears throat> Bankim Chandra Chatterjee जो है वो बंगाल के थे। और <clears throat> ये अगले अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये है क्वेश्चन नंबर छः, भारत में कौन सा राज्य अपनी सांप यानी कि स्नेक नौका दौड़ के लिए प्रसिद्ध है? भारत में कौन सा राज्य अपनी सांप यानी कि नौका दौड़ के लिए प्रसिद्ध है? राज्य की बात करें तो केरल राज्य में जो है यह <clears throat> इस नौक नौका दौड़ जो है मनाया जाता है। दक्षिण भारतीय राज्य केरल में वार्षिक जो है सांप नौका दौड़ अपने पैमाने के लोकप्रियता के कारण जो है काफ़ी प्रसिद्ध है और यह जो है एक अद्वितीय खेल तमाशा है। यह जो है पंपा नदी में मनाया जाता है। तो ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में आ सकते हैं कि किस नदी मनाया जाता है, पंपा नदी में मनाया जाता है और ये ओनम के उत्सव उत्सव पर मनाया जाता है। किस उत्सव पर मनाया जाता है? ओनम के उत्सव पर मनाया जाता है। <clears throat> उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो इस उत्सव में जो है कृष्ण अर्जुन से संबंधित जो है कृष्ण अर्जुन से जो है यह उत्सव संबंधित है और इसमें जो है जल क्रीड़ा इसे कहते हैं, यानी कि खेल, पानी वाला खेल जिसमें जो है स्नेक नौका दौड़ <clears throat> मनाया जाता है। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो ये जो है इसे केरल की स्थानीय भाषा में चुंडन वलम कहते हैं। चुंडन वलम यानी कि सर्क सर्प नौका, चुंडन वलन, ये सर्प नौका इसे हम केरल की स्थानीय भाषा में कहते हैं। तो इसे आप याद रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि दक्षिण भारतीय राज्य केरल में, यानी कि साउथ इंडियन राज्य केरल में, सॉरी अगले क्वेश्चन है सात सागा 220 यह क्या है? तो सागा 220 जो है फ्रेंड्स ये एक प्रकार का सुपर कंप्यूटर है। सागा 220 जो है ये एक प्रकार का <clears throat> सुपर कंप्यूटर है और यह जो है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसे हम इसरो कहते हैं, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। यह <clears throat> इन यह जो है इसके द्वारा बनाया गया एक सुपर कंप्यूटर है। 2 मई 2011 को इसरो इसरो के अध्यक्ष डॉक्टर के राधाकृष्णन द्वारा जो है इसका अनावरण किया गया और 8 जनवरी 2016 तक जो है यह भारत में सबसे तेज़ कंप्यूटर रही, क्योंकि इसे इसमें जो है 220 टेरा टेरा इसमें जो है 220 टेरा फ्लॉप जो है <clears throat> डेट मेमोरी का उपयोग किया गया था। और उसके बाद जो है फ्रेंड्स बात करें तो इसरो से संबंधित तो 24 सितंबर 2014 को जो है इसरो ने जो है काफ़ी कम लागत में जो है मंगलयान छोड़ा था और दुनिया का जो है पहले प्रथम प्रयास में जो है मंगलयान को सक्सेस करने वाला सबसे कम पैसा में देश बन गया था, यानी सबसे कम बजट में। उसके बाद जो है फ्रेंड्स भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक जो है डॉक्टर विक्रम साराभाई है। तो ये भी बात जो है आप ध्यान रख सकते हैं कि भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक डॉक्टर विक्रम साराभाई है। तो इन सारे पक्ष फैक्ट्स को जो है परीक्षा के लिहाज से आप ध्यान रख सकते हैं। और चंद्रयान चंद्रयान टू इस दोनों के डेट और डेट और उसमें <clears throat> कौन कौन सी जो है कौन से डेट को ये लॉन्च हुआ था, कौन सफल हुआ था, कौन असफल हुआ था, इन सारे बातों को भी आप परीक्षा से पहले ज़रूर देख के जाएँ। अगला क्वेश्चन है सूर्य और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल से। तो सूर्य और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण <clears throat> बल के कारण जो है पृथ्वी पर ज्वार भाटे आते हैं। तो पृथ्वी पर ज्वार भाटा आने का कारण जो है सूर्य और चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल ही होता है, तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। बात करें तो अगला क्वेश्चन है नाइन, ये कह रहा है कि फीफा विश्व कप 2020 आयोजित किया जाएगा और ये काफ़ी बार रिपीट हो रहे हैं क्वेश्चन। तो कतर में जो है फीफा 2020 का <clears throat> आयोजन जो है कतर में किया जाएगा, तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। फीफा का जो फुल फॉर्म होता है, फीफा का जो पूरा फुल फॉर्म होता है ये भी पूछा जा सकता है। तो Federation of International Football Association, Federation of International Football Association, ये जो है फीफा का पूर्ण रूप से फुल फॉर्म होता है और इसकी स्थापना जो है nineteen thirty two, nineteen thirty में हुई थी और हर चार वर्ष पर जो है यह आयोजित किया जाता है। और अब तक जो है सबसे ज़्यादा बार जीतने वाला जो है ब्राज़ील है, जो लगभग पाँच बार इसको जीत चुका है। इससे पहले जो है 2018 में, ये तो 2022 की बात हो रही जो कतर में मनाया जाएगा, 2018 में जो है रसिया में मनाया गया था और इसके विजेता जो देश जो थे वो फ्रांस थे। तो इन सारे फैक्टों को भी इसके साथ आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद है? तो मूल रूप से जो है भारतीय संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है। भारत का जो संविधान है वो विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान है और ये जो है 26 जनवरी 1950 को पूरे देश में लागू हुआ। वर्तमान में बात करें तो भारतीय संविधान में टोटल चार सौ पैंसठ अनुच्छेद हैं। ये जो है अनुच्छेद की बात हो रही है, ये मूल अनुच्छेद की बात हो रही है, यानी जब संविधान शुरू हुआ तब ये इतने अनुच्छेद थे तीन सौ पैंसठ। वर्तमान में जो है विभिन्न संशोधनों के पश्चात चार सौ पैंसठ अनुच्छेद हैं, बारह अनुसूचियां हैं भारतीय संविधान में, जबकि मूल रूप से आठ ही थी, ये भी ध्यान रखना है। और बाईस जो है भाग है, बाईस भाग है, और पूरे इसके सब भाग को ए, सब कैटेगरी के मिला ले तो टोटल जो है पच्चीस हो जाएंगे। तो जिस ऑप्शन में जो है बाईस और पच्चीस दिया हो तो आप जो है ए, क्वेश्चन के हिसाब से उसे टिक कर सकते हैं। जहां मूल की बात हो रही हो तो वहां पे बाईस लगा सकते हैं और वर्तमान की बात हो रही हो तो पच्चीस लगा सकते हैं। फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि पद्मपाणि बोधिसत्व की पेंटिंग किस गुफा में पाई गई है। तो ये जो है अजंता, अजंता मठ में पाई गई है, यानी अजंता की गुफा में, जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है। तो मध्य भारत के अजंता मठ में जो है गुफा एक से, गुफा एक से जो है पद्मपाणि, बोधिसत्व पद्मपाणि की जो है पेंटिंग पाई गई है। और लगभग जो है पाँचवीं शताब्दी के अंत में, यानी कि लगभग चार सौ सतहत्तर ईसा पूर्व में जो है इसे इस पेंटिंग को बनाया गया हम मान सकते हैं। और उसके बाद जो है, और ये जो अजंता के ये जो, ये जो पेंटिंग्स है, ये जो है रॉक कॉट से जो है इसका आंतरिक भाग काफ़ी सुरक्षित और संरक्षित है। तो इन सारे फैक्टों को भी आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि पैरेन्काइमा किस प्रकार का ऊतक है। <clears throat> तो पैरेन्काइमा जो होता है फ्रेंड्स, ये एक प्रकार का सरल अस्थायी ऊतक होता है। परन पैरेन्काइमा जो है एक प्रकार का सरल अस्थायी ऊतक है जो पौधे में जमीन के ऊतकों का एक बड़ा हिस्सा बनाता है। पौधे में कहा, यानी कि ज़मीन वाले हिस्से में, जो इस वाले हिस्से में, यानी कि ऊपर ये पौधा है और नीचे जो है ज़मीन वाले हिस्से में जो बहुत सारे हिस्से बनाने का कार्य कौन करता है, पैरेन्काइमा करता है। <clears throat> उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि विलुप्त प्रजाति का उल्लेख किस बुक में किया जाता है। तो इसका भी जो हम विवरण दे चुके हैं। विलुप्त प्रजाति का उल्लेख जो है रेड डाटा बुक में किया जाता है। <clears throat> और ये रेड सूची कौन जारी करती है, तो आई you C N, यानी कि International Union for Conservation of Nature. ये जो है रेड डाटा बुक पूरे विश्व में पौधों और जंतुओं को संरक्षित करने के उद्देश्य से जारी करती है। और इस, इस रेड डाटा बुक की संरक्षण सूची में पूरे विश्व के पौधे और जंतु <clears throat> शामिल होते हैं और इसमें जो है इसको कैटेगराइज किया जाता है। तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। ये जो है सरकार और नागरिक से मिला एक प्रकार का संगठन है।
और उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो इसकी स्थापना जो है 1948 में हुई थी और स्विट्जरलैंड में जो है इसका मुख्यालय है। तो ये बात जो है आप ध्यान रख सकते हैं कि स्विट्जरलैंड में जो है इसका मुख्यालय है। फ्रेंड्स बात आ, तो पौधे और जानवरों के जो है वैश्विक वैश्विक संरक्षण की जो है एक बड़ा ही एक्सटेंसिव यानी कि व्यापक सूची है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस और इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में हम काफ़ी पीछे पीछे वीडियो में भी काफ़ी चीज़ बता चुके हैं। तो इसका जो है पहला ग्रामीण, जो पहला ऐसा अधिवेशन हुआ जो गांव में हुआ, और तो वो वो सम्मेलन जो है कहाँ हुआ? तो ये सम्मेलन जो है फैजपुर में हुआ। कहाँ हुआ? फैजपुर में। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो है पहला ग्रामीण इक्यानवा सम्मेलन ये 1936 में फैजपुर में हुआ और पंडित <clears throat> जवाहरलाल नेहरू जो है इसके अध्यक्ष थे। तो ये जो है फैजपुर अधिवेशन जो कि 1936 का वो ऐसा अधिवेशन था, प्रथम अधिवेशन जो कि गांव में हुआ था, तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। फ्रेंड्स भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम जो अध्यक्ष थे, पहले अध्यक्ष, तो वो डब्ल्यू सी बनर्जी थे और ये इसके संस्थापक सदस्यों में शामिल है। सेकेंड अध्यक्ष जो बने वो दादा भाई नौरोजी बने और दूसरा जो अधिवेशन हुआ वो कहाँ हुआ? कोलकाता में हुआ था और दादा भाई नौरोजी जो है इसके दूसरे अध्यक्ष बने और प्रथम पारसी ये पारसी जो है अध्यक्ष बने। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें तो तीसरा अधिवेशन जो है चेन्नई में हुआ और इसमें जो है बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बने। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो 1905 में जो अधिवेशन हुआ वो बनारस में हुआ और गोपाल कृष्ण गोखले जो है 1905 में अध्यक्ष बने। तो इस समय जो है स्वदेशी आंदोलन हो रहा था, तो बंगाल विभाजन से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाए और 1905 का जो है अधिवेशन की अध्यक्षता के बारे में पूछा जाए तो 1905 का अधिवेशन जो है बनारस में हुआ था और गोपाल कृष्ण गोखले जो है इसके अध्यक्ष थे। 1912 में जो है बांकीपुर, जो कि पटना में पड़ता है बांकीपुर, और यही क्वेश्चन जो है इस बार के बीपीएससी में भी पूछे गए हैं। तो 1912 में जो है बांकीपुर पटना में जो है इसका अधिवेशन हुआ था पहली बार बिहार में और उसके बाद जो है आर एन होलकर जो है इसके, माधोलकर जो है इसके अध्यक्ष थे। तो ये भी बात आपको ध्यान रखनी है, यदि आप बीपीएससी की तैयारी करें तो इसे आप जरूर ध्यान रखें। 1916 में जो है गरम दल और नरम दल मिल गया था और इसी सम्मेलन में जो है गांधी जी ने प्रथम बार भाग लिया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में और इसमें जो है अंबिका चरण मजूमदार ये जो है इनके अध्यक्ष थे। और इसी में जो है लॉर्ड माउंट मिंटो अधिनियम जो आया था 1909 में, उसको जो है कांग्रेस द्वारा जो है स्वीकृति मिली और जो कि बाद में पाकिस्तान विभाजन का यानी कि भारत जो है दो भागों में बटा, दो राष्ट्र में बटा, पाकिस्तान और भारत, जो जिसका कारण बना। 1917 में जो है एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनती है और यह वह साल है जिस साल चंपारण सत्याग्रह हुआ था अप्रैल महीने में 1917 के। और इस साल जो है कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता एनी बेसेंट करती है और कोलकाता जो है यह अधिवेशन होता है 1917 का। और एनी बेसेंट ऐसी महिला बनी, ऐसी प्रथम महिला बनी जो कि कांग्रेस के पहली अध्यक्ष थी। उसके बाद बात करें फ्रेंड तो 1924 का बेलगांव अधिवेशन यह एकमात्र ऐसा अधिवेशन था जिसमें महात्मा गांधी ने भाग लिया था और इसके अध्यक्ष बने थे। उसके बाद 1925 के कानपुर अधिवेशन की बात करें तो यह <clears throat> ऐसा यह ऐसा अधिवेशन था जिसमें जो है सरोजनी नायडू ने भाग लिया और इस प्रकार जो है सरोजनी नायडू भारत की प्रथम महिला, भारत की प्रथम महिला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बने। उसके बाद उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन की बात करें तो जवाहरलाल नेहरू ने इसकी अध्यक्षता की, जो कि पैंतालीसवें नंबर का अधिवेशन था। उसके बाद 1931 के कराची अधिवेशन की बात करें तो कराची में यह अधिवेशन हुआ था और सरदार वल्लभ भाई पटेल इसके अध्यक्ष थे, जो कि छियासीवें नंबर का कांग्रेस का अधिवेशन था। तो ये सब जो फैक्ट थे महत्वपूर्ण कांग्रेस से संबंधित, जो कि लगातार परीक्षाओं में रिपीट होते जा रहे हैं, तो परीक्षाओं से पहले जो है आप इसे ज़रूर ध्यान देकर जाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि एक निबल किसके बराबर होता है। तो एक निबल फ्रेंड्स ये चार बिट के बराबर होता है, एक निबल इक्वल टू चार बिट होता है। और एक बाइट में एक, एक बाइट में जो है, <clears throat> एक बाइट में जो है, एक बाइट में दो निबल होते हैं, तो ये भी बात आप ध्यान रख सकते हैं। और हर साल जो है दो दिसंबर को, ये फैक्ट ध्यान रखना, ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ये कंप्यूटर लिटरेसी डे मनाया जाता है। कंप्यूटर लिटरेसी डे हर साल दो दिसंबर को मनाया जाता है, तो ये बात भी आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस, इसके मुख्य घटक कौन है, यानी मेन कंपोनेंट्स कौन है। तो प्रकाश संश्लेषण जो है एक बहुचरण प्रक्रिया है, यानी कि बहुत सारे स्टेज में इसका प्रोसेस होता है। और इसमें होता क्या है कि सूर्य के प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड और पानी की आवश्यकता होती है इस प्रोसेस के लिए। और उसके बाद बात करें तो इसमें जो होता क्या है कि सरल कार्बोहाइड्रेट अणु जो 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 ऊर्जा से उच्च ऊर्जा में और बाद में ग्लूकोज में, सुक्रोज में और अन्य चीनी अणुओं में जो है परिवर्तित हो जाते हैं। तो ये प्रकाश संश्लेषण में जो है ये प्रक्रिया होती है और इस प्रक्रिया द्वारा जो है पौधे अपना भोजन बनाते हैं। तो ये बात जो है आप ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया कि भारत का वो कौन सा फर्स्ट सुपर कंप्यूटर था, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन था। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये याद रहना ही चाहिए, इसे रट जाना चाहिए कि भारत का पहला सुपर कंप्यूटर जो है परम 8000 था। तो परम 8000 जो है ये भारत का पहला सुपर कंप्यूटर था, इसे ध्यान रख सकते हैं। और ये कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चन है।
उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो विश्व के प्रथम सुपर कंप्यूटर की बात करें तो इलियाक था, जो कि 1975 में बनाया गया था। तो विश्व की अगर बात पूछी जाए तो इलियाक जो है विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर था, जो कि 1975 में इसका निर्माण किया गया था। और इसके निर्माणकर्ता जो है फ्रेंड्स वो डेनियल स्लोटनिक जो है इसके निर्माण करता निर्माण करता थे। तो ये बात जो है ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो अगला जो सुपर कंप्यूटर है भारत का वो है सिद्धार्थ, और इसमें जो है चौंसठ सीपीयू लगे हुए हैं, तो इस फैक्ट को भी आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि चौसा का युद्ध जो है ये किसके किसके बीच लड़ा गया। तो फ्रेंड्स ये जो चौकसा चौसा है ये बिहार के बक्सर के नज़दीक जो बक्सर में जो है यह चौसा का स्थान पड़ता है। और ये ध्यान रखना है कि बिहार में जो गंगा प्रवेश करती है, उत्तर प्रदेश के उपरांत जो बिहार में गंगा प्रवेश करती है ये बक्सर ना चौसा नामक स्थान से ही प्रवेश करती है। तो ये क्वेश्चन भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन के आपसे परीक्षा में पूछा जा सकता है। तो चौसा जो अब यहाँ जो है क्वेश्चन में ये पूछा गया कि चौसा का युद्ध किसके किसके बीच हुआ था। तो फ्रेंड्स चौसा का युद्ध जो हुआ था वो हुमायूं और सूरी साम्राज्य के संस्थापक शेर शाह सूरी के बीच हुआ, शेर शाह सूरी के बीच हुआ था। फ्रेंड्स ये जो युद्ध हुआ था ये छब्बीस से छब्बीस से छब्बीस जून उन्नीस पंद्रह सौ उनचालीस को हुआ था। कब हुआ था? छब्बीस जून पंद्रह सौ उनचालीस को। और उसके बाद फ्रेंड्स ये बक्सर में पड़ता है, तो ये बात आप ध्यान ही रख गए। और इसमें जो है हुमायूं शेर शाह से जो है पराजित होकर डर कर जो है भाग जाता है। तो इसमें जो है शेर शाह सूरी की विजय होती है और शेर शाह सूरी का जो है मकबरा वो बिहार के सासाराम में है, तो ये बात भी ध्यान रख सकते हैं। और शेर शाह सूरी ने जो है जीटी <clears throat> रोड का निर्माण करवाया था, तो ग्रैंड जिसे ग्रैंड ट्रंक रोड कहते हैं, जीटी रोड का निर्माण जो है शेर शाह सूरी ने ही कराया था। तो ये बातें भी आप ध्यान रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है पर्यावरण से भी एक क्वेश्चन पूछा गया है और यहाँ पर जो है विकल्प का विकल्प की स्पष्टता नहीं है इसलिए बताते हैं। पर्यावरण, पर्यावरण का मतलब होता है <clears throat> पर्या यानी कि परी, परी यानी बाहर, और आवरण, आवरण मतलब कि सुरक्षा घेराव। तो चारों तरफ से जो है <clears throat> जीव जंतु, स्थल मंडल, वायुमंडल और जीव मंडल का जो है समावेशन ये, ये जो है पर्यावरण कहलाता है। तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि जो उपयोगकर्ता यानी कि यूजर कंप्यूटर के बीच एक अंतरफलक यानी कि इंटरफेस के रूप में कार्य करता है वह क्या है? तो सिस्टम, सिस्टम जो है उपयोगकर्ता और कंप्यूटर के बीच एक अंतरफलक यानी कि इंटरफेस के रूप में कार्य करता है। कैसे? तो किसी भी कंप्यूटर के समक्ष जो है हम अपने माउस के माध्यम से जो कमांड देते हैं, सिस्टम हमें वो सिस्टम हमें यानी कि जो यूजर करता होता है उसको उस प्रकार से उसे आउटपुट प्रदान करता है। तो इस प्रकार जो है एक इंटरफेस की तरह जो है कंप्यूटर और यूजर के बीच में जो है यह कार्य करता है, यह सिस्टम यानी कि ओएस। <clears throat> तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि भारतीय संविधान में केशवा, काफ़ी इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में केशवानंद भारती मामले का क्या महत्व है? तो <clears throat> यह जो मामला है ये इस बात की गारंटी देता है कि संसदीय संशोधन द्वारा भारतीय संविधान के मूलभूत या बुनियादी संरचना में बदलाव नहीं किया जा सकता। ये जो है विवाद इस बात की ओर संकेत करता है। तो फ्रेंड्स बात करें तो तो किसी भी स्थिति में जो है संविधान संशोधन यानी कि संविधान संशोधन का जो प्रावधान भारतीय संविधान के तीन सौ अड़सठ में किया गया है, इसके तहत जो है भारतीय संविधान के मूल्य और बुनियादी संरचना में कोई भी बदलाव नहीं किया जा सकता। तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें ये जो ये जो केशवानंद भारती विवाद हुआ था, ये 31 अक्टूबर 1972 से, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, 31 अक्टूबर 1972 से लेकर 31 अक्टूबर 1972 से लेकर 24 अप्रैल 1973 तक जो है यह लगातार विवाद चला था। और विवादों उपरांत जो है यही फैसला आया था कि किसी भी स्थिति में जो है सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला आया कि किसी भी स्थिति में जो है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत भारतीय संविधान के मूल और बुनियादी संरचना में बदलाव नहीं किया जा सकता है। इसमें टोटल तेरह न्यायाधीश शामिल थे और अड़सठ दिन तक जो है लगातार यह विवाद चला था। तो इसे ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो वह क्या मूल संरचना है, वह क्या बुनियादी संरचना है जिसमें बदलाव किसी भी स्थिति में संसदीय संशोधन द्वारा नहीं किया जा सकता। तो इस मूल संरचना में जो है फ्रेंड्स शामिल है। सुप्रीम कोर्ट ने जो है समय समय पर ये मूल संविधान में ये मूल संरचना शामिल नहीं था, ना बुनियादी संरचना, ये बातें शामिल थी। समय समय पर जो है सुप्रीम कोर्ट ने इसके बारे में बताया है। जैसे <clears throat> बात करें तो संविधान की सर्वोच्चता, यानी कि संविधान ही जो है सर्वोच्च है, ये बात जो है भारतीय संविधान के मूल संरचना में शामिल है। उसके बाद विधायिका, कार्यपालिका प्लस न्यायपालिका, इसको जो है अलग-अलग शक्तियाँ दी गई है, इसके शक्तियों का पृथक्करण किया गया है, ये मूल संरचना में शामिल है। उसके बाद गणराज्य के रूप में सरकार, ये भी मूल मूल संरचना में शामिल है। राष्ट्र की अखंडता, एकता, ये जो है मूल संरचना में शामिल है। संसदीय प्रणाली यानी कि पार्लियामेंट्री जो सिस्टम है, जो कि ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है, ये भी मूल संरचना में शामिल है। व्यक्ति की स्वतंत्रता और गरिमा, ये भी जो है मूल संरचना में शामिल है। उसके बाद मूल अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का जो है संतुलन यानी कि बैलेंस, ये भी मूल संरचना में शामिल है। और उसके बाद बात करें तो कल्याणकारी राज्य की स्थापना, ये भी मूल संरचना में शामिल है और अन्य भी है। तो इस प्रकार जो है समझ सकते हैं कि भारतीय संविधान के मूल संरचना में क्या-क्या शामिल है और इसमें जो है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत इसमें बदलाव नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि यूएनओ का अस्थायी सदस्य, काफ़ी बार बार रिपीटेड हो रही यूएनएसओ क्वेश्चन। तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जिसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी, तो इसमें जो है पूछा जा रहा है कि कौन इसका जो है सदस्य नहीं है।
कौन जो है इसका सदस्य नहीं है? तो फ्रेंड्स यूएनओ <clears throat> इसमें जो है पाँच अस्थायी सदस्य होते हैं और दस अस्थायी सदस्य होते हैं और टोटल जो है पंद्रह सदस्य होते हैं, तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। वो जो पांच अस्थायी सदस्य हैं इनके पास जो है वीटो का अधिकार होता है, जिसे पी फाइव के भी नाम से जानते हैं या बिग फाइव के भी नाम से जानते हैं। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो वो जो पांच देश है वो वो है वो देश है America, Britain, China, America, Britain, China, France और रसिया। ये पांच ऐसे कंट्री है जिनके पास वीटो का अधिकार है। यदि कोई प्रस्ताव यदि कोई प्रस्ताव यूएनओ में आती है और इन पांच राष्ट्रों में से कोई भी एक वीटो कर देता है तो इनके पास ये इस, इस इनके पास निषेध के अधिकार होने के कारण वो प्रस्ताव जो है रद्द हो जाता है, समाप्त हो जाता है। तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। फ्रेंड्स फिलहाल बात करें तो यूएनओ के महासचिव जो है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के महासचिव जो है वो एंटोनियो गुटेरस है, जो कि वर्तमान एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं और इसे जो है ध्यान रखें। एक जनवरी सत्रह को यानी कि 2017 को इनकी नियुक्ति हुई थी। और उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो मुख्यालय है वो न्यूयॉर्क में है, जो कि यूएसए यानी कि यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में अमेरिका में आता है। <clears throat> तो इन सारे फैक्टों को जो है यूनाइटेड नेशन से संबंधित फैक्टों को आप ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि 1942 में जो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अरुणा आसफ अली गांगुली ने भारतीय राष्ट्रध्वज को कहाँ पर फहराया था? तो 1942 का जो ये भारत छोड़ो आंदोलन है, यह आंदोलन क्रिप्स मिशन की असफलता के बाद गांधी जी के नेतृत्व द्वारा शुरू किया गया था। हालांकि इसे जो है नेतृत्वहीन आंदोलन कहा जाता है, क्योंकि इस आंदोलन की शुरुआत होते ही सभी प्रमुख नेता गिरफ्तार हो गए और कुछ प्रमुख नेता थे जिन्होंने अंडरग्राउंड रहकर जो है इस आंदोलन को आग देने का काम किया। तो भारत छोड़ो आंदोलन जिसे अगस्त क्रांति के भी नाम से जाना जाता है और यह जो है क्रिप्स मिशन की असफलता के बाद आया। फ्रेंड्स बात करें तो 1942 में यह अगस्त में शुरू हुआ था, लेकिन 5 जुलाई को ही महात्मा गांधी ने हरिजन नामक पत्रिका में पत्रिका में यह बात लिखी थी कि अंग्रेजों भारत छोड़ो। और 14 जुलाई को जो है यह वर्धा में प्रस्ताव जो है कांग्रेस के कार्यकारी समिति की बैठक होती है और उसमें जो है कार्यकारी समिति की यहाँ पर बैठक हो रही चौदह जुलाई को, और इसमें जो है यह पास प्रस्ताव जो है पास हो जाती है। जबकि 6 से 7 अगस्त को जो है 1942 में फिर से बैठक होती है और इस बैठक में जो यह प्रस्ताव कांग्रेस कांग्रेस द्वारा जो है पारित कर दिया जाता है और 8 अगस्त 6 से 7 को बैठक होती है, 8 अगस्त को यह प्रस्ताव पारित हो जाता है और प्रस्ताव पारित होने के उपरांत जो है 9 अगस्त से जो है यह भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हो जाता है। यानी कि 9 अगस्त के सुबह सुबह जो है सभी नेता गिरफ्तार किए जाते हैं, क्योंकि अंग्रेजों द्वारा जो है रात के 12 बजे ही जो है ऑपरेशन जीरो आवर चलाकर ऑपरेशन जीरो आवर चलाकर सभी प्रमुख नेताओं को गिरफ्तार कर लिया जाता है, जिसमें गांधी जी को जो है आगा खां पैलेस में गिरफ्तार करके रखा जाता है। तो इन सारे फैक्टों को आप ध्यान रख सकते हैं। इसी आंदोलन में जो है गांधी जी ने कहा था करो या मरो, करो या मरो का नारा गांधी जी ने इसी आंदोलन में दिया था। भारतीयों को कहा था कि करो या मरो और अंग्रेजों को कहा था अंग्रेजों भारत छोड़ो, जबकि लाल बहादुर शास्त्री ने इसी आंदोलन में नारा दिया था मरो नहीं मरो। ये सब जो है इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ फैक्ट थे। लेकिन बात करें फ्रेंड्स 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान तो ये अरुणा आसफ अली जो है ये ग्वालिया टैंक मैदान जो कि बम्बई में पड़ता है, इसी मैदान में जो है इन्होंने राष्ट्रीय ध्वज फहराकर, तिरंगा को फहराकर इस आंदोलन को गति देने का जो है काफ़ी गति देने का प्रयास किया। तो अरुणा आसफ अली की बात करें तो इनकी जो है, इनका जो जन्म 16 जुलाई 1909 और मृत्यु जो है उनतीस जुलाई उन्नीस सौ छियानवे को हुआ। एक भारतीय शिक्षक, राजनीतिक कार्यकर्ता और प्रकाशक थे, यानी कि पब्लिशर थे। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय भागीदार रहे। उन्हें 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बॉम्बे के ग्वालिया टंक मैदान में भारतीय राष्ट्र ध्वज फहराने के लिए जो है याद किया जाता है कि एक महिला होकर इन्होंने भारतीय राष्ट्र ध्वज फहराने का प्रयास किया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये है कि नाबार्ड का गठन कब हुआ? नाबार्ड का जो है गठन कब हुआ? तो नाबार्ड की गठन की बात करें फ्रेंड्स तो 12 जुलाई 1942 को जो है नाबार्ड का गठन किया गया। तो बारह सॉरी 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को जो है नाबार्ड का गठन किया गया। इसका जो है फुल फॉर्म की बात करें तो नेशनल एग्रीकल्चर एंड नाबार्ड की बात करें तो नेशनल एग्री नेशनल एग्रीकल्चर और ग्रामीण विकास बैंक जो है इसका पूर्ण रूप है। तो national agriculture bank and rural development, national agricultural bank and rural development जो है इसका फुल फॉर्म है, यानी कि राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक जो है इसका फुल फॉर्म है। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो यह जो है एक प्रकार से जितने भी कृषि से संबंधित बैंक और ग्रामीण बैंक है उसके जो है रेगुलेटरी बॉडी के रूप में यह काम करता है और यह कृषि के क्षेत्र में जो है ऋण प्रोवाइड कराने का कार्य करता है। और उसके बाद जो है शिवरामन समिति इससे संबंधित है नाबार्ड से, तो आप इसे ध्यान रख सकते हैं, ये पूछा जा सकता है। शिवरामन समिति के सिफारिश पर जो है, सिफारिश के उपरांत ही जो है इसका गठन किया गया था नाबार्ड का, और फिलहाल ये पूरे देश में कार्यरत है रेगुलेटरी बॉडी के रूप में, तो आप इसे ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि महालनोबिस मॉडल किस पंचवर्षीय योजना के से संबंधित है? तो महालनोबिस मॉडल की बात करें तो ये दूसरी पंचवर्षीय योजना से संबंधित है, जबकि पहली पंचवर्षीय योजना को हेराल्ड डोमाल्ड मॉडल कहते हैं, तो ये बात भी आप <clears throat> ध्यान रख सकते हैं। हेराल्ड डोमाल्ड मॉडल जो है वो पहली पंचवर्षीय योजना से संबंधित है, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर छप्पन तक चला था, जबकि दूसरी पंचवर्षीय योजना की बात करें तो यह जो है छप्पन से इकसठ तक चला और इसे जो है पीसी महालनोबिस मॉडल कहते हैं। पीसी महालनोबिस जिनका पूरा नाम जो है पूर्ण प्रशांत चंद्र महालनोबिस <clears throat> था, इनका जन्म जो है उनतीस जनवरी उनतीस जून अठारह सौ तिरानवे को कहाँ हुआ? कलकत्ता में, जो कि अब कलकत्ता है। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो मृत्यु जो है 28 जून उन्नीस सौ बहत्तर को कलकत्ता में ही हुआ। ये भारतीय सांख्यिकी विद थे जिन्होंने महालनोबिस से महान भारतीय सांख्यिकी विद थे जिन्होंने, जिनके नाम पर जो है यह दूसरी पंचवर्षीय योजना इन्हीं के मॉडल पे चलाया गया। और दूसरी पंचवर्षीय योजना था, इसमें जो है उद्योग पर यानी कि इंडस्ट्री लगाने पर भी जो है काफ़ी बल दिया गया था। दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला, ये सारे संयंत्र जो है दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान ही <clears throat> स्थापित किए गए। तो इन सारे फैक्टों को भी आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन ये पूछा है कि गुजरात में मुख्य तेल क्षेत्र कौन से हैं? <clears throat> तो गुजरात में मुख्य तेल क्षेत्र की बात करें तो कोयाली, वडोदरा, ये सब जो है गुजरात में <clears throat> मुख्य तेल क्षेत्र है, जबकि बिहार में जो है बरौनी में है। यह किस कंपनी के अंतर्गत यह तेल क्षेत्र कारखाना, तो आईओसीएल के अंतर्गत जो है आ, काम करता है, यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। उसके बाद वेस्ट बंगाल में जो है हल्दिया, जो कि वेस्ट बंगाल में पड़ता है। तो उसके बाद बात करें तो मथुरा जो कि यूपी में पड़ता है। उसके बाद पानीपत हरियाणा में भी तेल शोधक कारखाना है। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो असम के डिगबोई में, जो कि भारत का पहला और प्रथम है, तो काफ़ी पुराना है, यह सबसे पुराना है असम के डिगबोई में, तो इसे ये तो काफ़ी इम्पोर्टेंट ही हो गया, इसे ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो मुंबई, मुंबई हाई में भी जो है तेल शोधक कारखाने हैं, तो जहाँ से तेल निकाले जाते हैं, तो ये बात भी आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा गया है कि 2019 में दूसरा सबसे बड़ा तेल उत्पादक देश कौन सा था? तो दूसरा सबसे बड़ा तेल उत्पादक देश रसिया था, जबकि पहले नंबर पर जो है वेनेजुएला है, तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो ईयू, इसका फुल फॉर्म क्या है? तो यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन, ये जो है इसका फुल फॉर्म है, तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो राजस्थान की फर चित्रकला, फर पेंटिंग जो है कहाँ की है? राज, राजस्थान की है। और ये पूछा जा रहा है कि ये जो फर पेंटिंग है ये किससे संबंधित है? तो ये धर्म से यानी कि रिलीजन से संबंधित है। फर पेंटिंग या फर धार्मिक स्क्रॉल पेंटिंग है और यह जो है लोक चित्रकला की एक शैली है जो कि भारत के राजस्थान में प्रचलित है। और पेंटिंग की यह शैली पारंपरिक रूप से यानी कि ट्रेडिशनल तरीके से कपड़े या कैनवास के एक लंबे लंबे टुकड़े पर की जाती है, जिसे फाड़ के नाम से जाना जाता है। और यह जो है किस राज्य से संबंधित है? तो राजस्थान राज्य से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि भीमराव अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये कहाँ स्थित है? तो ये जो है नागपुर में जो है भीमराव अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थित है। और उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो नागपुर जो कि कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र में। और संतरों के लिए जो है नागपुर काफ़ी फेमस है। नितिन गडकरी जो है वहीं से सांसद सांसद है, जो कि अभी राज राजमार्ग परिवहन मंत्री है। और उसके बाद जो है तो इस प्रकार ये ये सारे फैक्ट को जो है आप ध्यान रख सकते हैं। भारतीय संविधान के जनक कहा जाता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का, अंबेडकर को। और इनका जन्म जो है मध्य प्रदेश के महू में हुआ था। ये महार जाति से संबंध रखते हैं, तो ये महार कास्ट के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया कि सी एस आई आर का सही रूप क्या है, यानी कि फुल फॉर्म क्या है? तो सी एस आई आर <coughs> तो council for industrial research, C for council for और sci for scientific and industrial research, council for scientific and council of scientific and industrial research, ये जो है इसका फुल फॉर्म है। और इसे हिंदी में वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद कहते हैं, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा गया है कि सेंधा नमक जो है इसका अयस्क क्या है? तो सेंधा नमक की बात करें फ्रेंड्स तो हैलिट को जो है आमतौर पर रॉक नमक के रूप में जाना जाता है, जो कि सोडियम क्लोराइड से बनने वाला खनिज है। और इसका सूत्र जो होता है वो एन ए सी एल होता है, इसे आप ध्यान रख सकते हैं। और सेंधा नमक जो है ये हाईलाइट के लिए प्रयुक्त औद्योगिक नाम है। तो सेंधा नमक को जो है औद्योगिक नाम के रूप में हाईलाइट कहते हैं। <clears throat> तो ये बात आप ध्यान रख सकते हैं। तो ये जो है तेईस जनवरी के प्रथम पाली में जितने भी जीके से संबंधित क्वेश्चन थे उसको विस्तृत व्याख्या सहित हमने करने का प्रयास किया। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।